नेक्स्ट पॉइंट इस जैसे और आपके पास कि तूम और सब्सक्राइब के बाद आपकी जो शूगर है वह पोली मेराइजेशन की तरफ जहां वह बूब करेंगी कि कौन को सब्सक्राइब नॉर्मली रिपॉर्टिड है इन इस तरह पर जो है वह वह बाद रहता है सब्सक्राइब करें तो एक चीज याद रखिएगा कि जैसे वहां पे आपने हाइलाइट किया था ना कि आपके पास तो उनके कौन से ग्रूप सापस में वह और उसमें आपने यह चीज़ आपके पास एक शुगर का और डूसरी शुगर का अमाइनो ग्रूप एक्शुली करणा के तो यह आपने उसी तरओ से यहां पर दी को आपके पास और यहां पर आपके पास रहाँ ग्लूपस के दर्म्स को एक्शन होनी है सब्सक्राइब करें इस ग्लुकोस का कारबन वन और इस ग्लुकोस का कारबन मुम्झ वूंट करते हैं सब्सक्राइब और फो इसका अपने यूद्हार की वज़ा से इस डिर्यक्शन आपके पास उनप कर दिया यहां पर आपके पास यह जो ऑक्सीजन बती है यह वन के बाद इस ऑक्सीजन में बाउन का पोटेंशल है इस तरह से यहां से ग्रूप रिलीज होगा तो कार्बन की बलंसी डिस्टरब होगी ना बन तू थी पोर प्रिजियस्टी फोर बाउन से लेकिन और इस ग्रूप के र आपके पास यह जो लिए आपके लिए तरह से आपके पास कर दो आपके वहां यह वह सब्सक्राइब के दर्म्यान रेख जो आपके रूप के दर्म्यान दोनों को अगर आपने जह वह करने बताना चाहते हो कि कौन सा शूगर है उसमें जो ग्लाइटोसिपिक वॉन है इसको नें करने के पुछ रूज हो तो आप आप पर उस शूगर को लोगे जिसका एलोमेडिक कार्वन एक नीज हो रहा है या भी आप इस फीज को जो है वह वांड को रिप्रेजेंट करने में उस कार्वन एक्टम की यूज्ट करते हो जो कि अपना एकना अन्मेरिक कार्वन एक पॉर्मेशन में यूज्ट यहां प्ऐस्पोर आपके पास यह शूगर बीटा शूगर यह शूगर अलपा डी ग्लूकोर को यह यहां पर गलाइकोसिटिक वाउन फोर बॉन फोर वांड ही नहीं हो रहा है तो हमेशा जब आप ग्लाइकोसिटिक लिंकेज को रेखर करते हो उस शूगर की एनोमेरिक फॉर्म को आप सकते पहले लिखते हो जो अपना एनोमेरिक यूज़िक लिखायगी लिख में इस तरह से अलपा इसके बाद आप अनोमेरिक लिखिशन बताओगे बास हो तो उसके बाद आप जो नेक्स शूगर है अब यह चाहां सहाँ आपके पास यहां पर जो है वह बता सक्टे हो कि आपने जुसरी शुगर की जो एनोमेरिक फॉर् तो आप इसको इसको इस तरह से रिप्रिजेंट रही है कि आपकी जो पहली शूगर है यह अपना फॉर्स कार्बन एटम जो है इसका फॉर्स कार्बन एटम फॉर्मेशन में इन वॉल्ब है अगर आप बुक में जाकर देखोगे तो वहां पर थोड़ा इस चीज को हाइलाइट कि आपको इस तरह से रिप्रिजेंट हुआ वार में तरह आएगा अब इस नेम को हम किस तरह से लिख सकते हैं यह सिर्फ मैं इस समझार हूं कि आप लोग जो है वो जब बुक में पढ़ो विए आपके पास किसी तरह से बीप्रिजेंट कर रहे हैं तो अगर आप यहां पर देखो तो यह आपके पास नेम है फ़र इस नेम को लिखने के लिए आपके पास यह जो दो शूगर सा जिसमें एक अलपा डी गलूकोंतर दूस्की बीटा डी ग्लूकोंतर इनके दर्म्य इसके वह वाली शूगर जो अपना एनोमरिक कारबन एटम यूज़ करी एप और जो दूसरी शूगर जिसका इनोमरिक कारबन एटम है यह कौनकी कॉंसीगरेशन में बीटा कॉंसीगरेशन तो लिए आप हमेशा लैट तो राइट करते हैं इसको इसको पाद इसको बीटा कॉंसी पारिशन होगी उसके बाद आप बताओगे कि यह शूगर कॉंसी है अगर ग्लूकोस है तो आप ग्लूको एंड जो वह बना रही है उसको स्पेस्टिपाय करोगे बनाती है तो आप यहां पे पाई रैनो साइब कि आपकी जो लेट्ट साइट पे पहली शूगर है वह एल्पा कॉंसीगरेशन में है बीस्पीरियो आइस अमेरिक फॉम में है और वो साइकलिक शूगर है विच मेंस के वह पाईरनोस की पॉम में जाए यह शूगर अपना फॉस्ट कार्बन एटम यूज करती है और यह जो सेकिंड शूगर है यह आपके पास बीटा कॉंसीगरेशन में है बीस्पीरियो इसमेरिक फॉम में है अगें ब्लू पोस है औ सब्सक्राइब करते हैं क्या यह रिदीसिंग है यह नहीं इन पॉइंट को अभी जो आपने यहां पर डाय सब्सक्राइब की है इस माल तूट इस माल तोस का बता सकते हो कि माल तोस इस अच्छी अधाय आफ टूग्लू कोज जिसने से एक ग्लू कोज आपकी अलपा कॉंसीगरेशन लेकिन हमेशा यह जीज ज्याद रखेगा कि जो अलपा डी ग्लू को होता है हमेशा यह अपना फस्ट कार्बन यूज करेगी और बी बीटा शुगर जो फर्स कार्बन है वो ग्लाइक उस्टिक वांड होता हुझा इस केस में आपके पास जूग्लाइक वांड होगा वह कौन सा बाण होगा ऐलफा वन फोग्लाइक जिए अब अब इस माल पोस की हम रिदीसिंग और नौन रिदीसिंग नेचर को देखें लेकिन डायसिक्राइड में जो रिदीसिंग या नौन रिदीसिंग वांड पार्मिशन में इंगॉल्ड है विच में यह फ्री नहीं है इस तरह अगर आप लेक्टोस की बात करते हो तो लेक्टोस में फस्का पॉल आप लोगों ने यह चीज़ अडेंटिफाय करनी है कि लेक्टोस की दो शूगर से मिलके बना है मुदाइब जिसमें आपके पास एक शूगर बीकारी विलेक्टोस है और रूसरी गलूकोज लूकोज और यहां पर आपके पास जो भलंड है वह वांसे आपके पास गिलेक्टोस है गलेक्टोस अपना कार्बन तो हूश करता है और जो ग्लू कोज है यह कार्बन नमबर फॉर को यूज करते हैं यहां पे आपके पास जो बॉन है इस इस बेटा वान फॉर ग्लाइटोस ने डुनेट करना है और फॉर ग्लू कोज ने डूनेट अक्षर बच्छेश की निस्के करते हैं कि जब उन्हें एक लेक्टोस का लेक्टोस में किसी भी ग्रूप्स को जो है वो उसके वे यहां पर बता देते हैं लेकिन यह बदिख रहें पर आपके पास वह अपना कार्बन इस बच्छाइबियों तो ग्लूकोज और ग्लेक्टोज एक दीटरे के एकिम हार है ना कार्बन नंबर फोर इसके इनके स्ट्रिक्चर में और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और इनके दर्मियान अब्जाब करो उर्ष ग्रूप आपके पास यहां पर अपर वह कारगोज दूसरी तरफ आपने वीटादी इलक्टोस का स्ट्चर ज्रॉज करने इस्सरिफ और सिर्फ आपके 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 पास है इसके पीटा । ग्रूप की पूजिशन को चेंज करोगे बाकि सब पूजिशन के उपर आपका जो ग्रूप्स है वो उसी औरेंटेशन में प्रेजन होंगे जैसे ग्लूपोर से यह आपके पास यहां पर बीटादी ग्लूपोर बीटादी ग्लेक्टोर का शुक्त है अब दूरिंग वॉन कर्मिशन आपके पास यह और यह और यह और यह और बनाएगी ना यहां पर आपको यह जो बॉजिशन में होने की वज़ा यह है कि आपके पास यह जो दो हाइड्रोक्साइल ग्रूप से यह यहां पर यहां पर फॉजिशन ने जो इन दोनों पॉजिशन को ब्रीच करती है यहां इस चेस में आपका जो बॉन है वह बिल्कुल इस तरह से इसक्रेट आपको नजर निया आता बलके श्लिप और आता है विश्मीं की यह जो जो दौनवर्ट पॉजिशन में है और यह इस डौनवर्ट सुजिशन से ग्रूप रीप्लेट हुआ है उसको कमपर्सेट करने के लिए एजाब बॉरीच यहां पर अटेज है तो आपके पास यहां पर जो ग्लाइटोसिटिक बॉन होगा जिस बॉन जीजीए बीचा वन्को ग्लाइटोसिक और अगेन अगर आप ले जी चौपरिटी करो तुह का ऑप सकते होगा एक ग्लूकोस वatu इसले test जो ग्लाइटोस हुआ है क्था सब्सक्राइट तेटीटा रिटीटा रिदीजिक शुकर और आपके पास यह आपके पास लेक्टोर्स फार्मेशन है इसमें आप दुबारा से अब्सक्राइब कर सकते हैं यह तो फाइनल शुकर आपके पास आजाती है सुख्रों सुख्रों सबस्क्राइब को यह तो है अब विदेशन करें आपके पास निन यह कुछ निए कर दो जो लेक्षिक्षण ऊपने पास जन्यान बनता है वह बॉन के दो ग्रुपोर्स के डंशान बनता है इस केड़र उन हम आंका जो तो क्लुकोज है उसका कारबन एकटम या और जो क्यों है कैकिन कार्बन एक टूर वान यू किए इसके इसके चिलिशा के नॉर्मनी हम प्रूक्टोज के इस रिप्र काई यहां करते हैं लेकिन यहां सब्सक्राइब करते हैं इस तरह करते हैं इस तरह करते हैं जिसने हम नंबर इस से स्टाइब करते हैं इस केस में आप इसको फ्लिप और यहां पर इसको अगर आप इस तरह से रुटेट करके इस और यह आप आप इस पास कौन सा होगा इस तो है कर्बन नंबर बान आफ ब्रुकोर यह कर्णनल सेशन के बाद यहां पर इस केस में आपके पास जो ग्लूकोर सब्सक्राइब इसकेस में पॉर्ट ऐसे प्रशिएंट बान को इंडियोग और प्रुब्सक्राइब जुको आपके पास सब्सक्रो और इसकेस में जो आपकी दोनों सब्सक्राइब को दोनों अपने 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 अनोमेरिक पार्बन अटम को लाइकर सिटिक बॉंड और इस केस में गलाइक अबन कर चुक्त लेकर वोगा वांड बीटा फूट का बॉंड तो आप इसको आप सब्सक्राइब कर लिए वांड से टूब यहां पर करने इसके वीच्टिक लिए सकते हैं इस तरह से आपके पास बनने वाली जो डाय सट्राइट है वो क्या होगी नॉन रिडीसिट हो और आपके पास प्री डाय सट्राइट यहां पर प्री एनॉमेरिक कारबन आटम की वजा जो कि आपने माल्टोज में भी अब दर्ख की है तुरी अफरिवच्च आपके पास प्रीड़ स्ट्री स्ट्राइट पर के ट्राइट है इसी तरह आप से बिकतर टोजों हम त्रजम के हैं यहां पर दोनू से शुगर नहीं है यह कोई सी शुगर होगी नॉल रेडी से